बई इतना दरद गुरू चेले में यो सेहना मुश्किल हो जागा परगो पीछन पे ब्याही ने मां तेहना मुश्किल हो जागा इतना दरद गुरू मुश्किल हो जागा बई दोके चंदे प्याही ने मां तेहना मुश्किल हो जागा इतना दरद गुरू मुश्किल हो जागा बैहे उलजन की बात गुरू इस मारे में क्या कहत लोगा जब हो इजब कामोल में ही उसे जिस तर्यामा कहत लोगा मेरा घट जह दर्म इबान गुरू जो राको पेरा कहत लोगा मन्ने जिसने पेरे साथ लिए उसे जिस तर्यामा कहत लोगा ते अगसे सेरे साथ लिये मुस्तरिया मा चेह दोगा वई चोदस के चंदर मा पे गुरू चोदस के चंदर मा पे गुरू गहना मुस्किल हो जागा पर पोपी चाने क्या ही गुरू गहना मुस्किल हो जागा इतना कद गुरू उचेले पे गहना मुस्किल हो जागा झाल चाल तो पिछन कहने लगते हैं कि है उलजन की बात गुरू इस बारे मैं क्या कह दूँगा जब हो इजब का मोल में ही उसे किस तरियाभा कह दूँगा मेरा घटजा धरम इमान गुरू जो रहा को बेरा कह दूँगा और मैंने जिसने फेरे साथ लिए उसे किस तरियाभा कह दूँगा चोदस के चंदर मा पे गुरू कहना मुस्किल हो जागा तो पीचन पे ब्याही ने मा कहना मुस्किल हो जागा इस बजन की एक कली सुनाई है भी बजन अच्छा लग रहा हो समझे में आ रहा हो तो वह एक बार जोरदात ताली आपकी तरफ से हो जानी छेए जोरदात ताली मेरी मारे कण्या सिद भोडे गुरू सोले रहाणी भोएगी मन के मेरा था साथ मेरे यू अनहोणी भी होएगी वै कंगा जलगा उत्तर को गुरू कंगा जलगा उत्तर को गुरू बहरा मुस्किल हो जागा फड़ को पीछन में प्याही दे वा बहरा मुस्किल हो जागा इतना तरफ गुरू चेले पे बहरा मुस्किल हो जागा हमारी माता जी वो भी सो रुपे दे करके सम्मान बढारिये में काम न करतो होगी सीतल दास महाराज सदा आप कभी सम्मान बढा करके रखें तीसरे नंबर पर इस संत समाज के बारे में कभी ने लिखा है वो गौपी चंद तीसे नंबर पर क्या कह रहा है अपने गुरू से क्या लिखा वो गौपी तस इंदरी मन उद्धी से पर हरकात हम बताया रोम रोम मेरा म्या हुया घट घट मेरा मद आया वो बजने करन का बजने करन का हपन में गुरू मुझे आठो यहां बताया पर ज्याही को मा कहने का गुरू केडा कांबताया जो दुनिया करे मखोर जगत में दुनिया करे मखोर जगत में रहरा मुझिल हो जाता पर खो पीछुन से क्याही में मा रहरा मुझिल हो जाता कि दानत गुरू चेले में रहरा मुझिल हो जाता हुआ एग समय है हाँ जब ये बात गोपी चंद ने अपने गुरु जी गोरखनाथ से कही तो गुरु गोरखनाथ कहने लगते है कि बेटा गोपी चंद यदि तु अपनी बड़ी राणी पाटम देखो मा कह करके भिक्सा लाए तो तेरा जोग सफल हो सकता है वरना तेरा जोग सफल नहीं होगा जब इतनी बात गोपी चंद ने सुनी तो अपने जो स्याही वस्तर पहन रखे थे उन स्याही वस्तरों को उतार करके गुरु के चर्णों में भर दिये और ये भगवा बाना अपने सरीर में धारण कर लिया किस सरीके से चोथे नमबर पर क्या हवाला हुआ और 200 रुपे सुमी देशवाल दी हमारे देशवाल साब वो 200 रुपे दे करके कलाकारों को सम्मान बढा रहे हैं मैं उनका भी बहुत बहुत धनेवाद करता हूं सुनिये ख्याली क्या मन्य स्याही बस्तर स्याही बस्तर तारे भगवा नारली है पाया में साथी राजबल टेम गुरू थरी काट गया चाया में गुरू भी पुराम के लड़न सिंसर न्यू धर नहां पाया में भगवान बजल में ना जमता मन घुम रहा माया में पई माया का मसता ना हाथी माया का मसता ना हाथी यो नहरा मुस्किल हो जादा अर जो पीछें से जाही ने उपा के ला मुस्किल हो जादा इतना दद गुरू उचेले में ला मुस्किल हो जादा वै इतना दद गुरू उचेले में ला मुस्किल हो जादा इतना दद गुरू उचेले में ला मुस्किल हो जादा कर दो